हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं chemical properties of carbon compound. Carbon compound की chemical properties देखेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। पहली प्रॉपर्टी है केमिकल, जो पहली प्रॉपर्टी है आपकी वो है दैट इज कंबशन। ठीक है, तो कंबशन में सबसे पहले क्या करना है आपको, तो जैसा कि इसका नाम है कंबशन, तो Carbon जब भी जलती है, carbon in all its allotropic form burns in the oxygen to give carbon dioxide. तो जब भी Carbon को जलाया जाता है तो उससे कौन सी गैस निकलेगी, carbon dioxide with releasing of heat and light. इसके साथ और क्या निकलेगा, हीट निकलेगी and light. Most carbon compound also release a large amount of heat and light on the burning. ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि जितने भी Carbon कंपाउंड हैं हमको उनको जलाते हैं तो उनके साथ में Carbon डाइऑक्साइड निकलेगी, Carbon है ऑक्सीजन के साथ मिलकर Carbon डाइऑक्साइड निकलती है और हीट एंड लाइट। ठीक है, तो ये सारे रिएक्शन आपने देखे हैं। सी प्लस ओ टू तो क्या बना आपका C O two with heat and light. ऐसे ही मीथेन को अगर हम जलाएंगे तो मीथेन भी carbon dioxide, water and heat and light. ऐसे ही ये हमारा एथेनॉल। ठीक है, तो एथेनॉल को भी जलाएंगे तो carbon dioxide, water and heat and light. तो जितने भी कार्बनिक पदार्थ हैं, कार्बनिक आपके कंपाउंड है, इनको आप जलाने पर कौन सी गैस निकलती है, Carbon डाइऑक्साइड, और इनका कंबशन होता है वो भी आपने देख लिया। This activity needs the teacher assistant, teacher के असिस्टेंट में करनी है आपको ये। Take some carbon compound, naphthalene, camphor और एल्कोहल। आपने नेफ्थलीन की बॉल ली, कैम्फर यानी कपूर ले लिया एंड इनको आप स्पेटुला में वन बाई वन करके जलाएंगे। तो आपने देखा होगा क्या इनमें फ्लेम निकलती है, मतलब क्या धुएंदार फ्लेम निकलती है या क्लीन फ्लेम निकलती है, तो ये सब देखेंगे हम। ठीक है, 4.4 इसको देख लेते हैं। Light a Bunsen burner and adjust the hole at the base. अगर किसी आप बसन यानी हमने देखा होगा एक मिट्टी के तेल का दिया जलाते थे तो उसमें एक छेद करके रखते हैं, वही खोल करके रखते हैं। ठीक है, तो वो क्यों करते हैं, उसकी क्या वजह है, वो सब। Saturated hydrocarbons will generally give a clean flame. जितने भी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, जितने भी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं जिनमें सिंगल बॉन्ड होता है, जिनमें सिंगल बॉन्ड होता है उनको सैचुरेटेड बोलते हैं। जब भी ये जलाए जलाए जाएंगे, ठीक है ना, जब भी इनका कंबशन होगा, ठीक है, तो क्लीन फ्लेम के साथ होगा, ध्यान रखना किसके साथ होगा, क्लीन क्लीन फ्लेम के साथ। और जितने भी अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जलाए जाएंगे, यानी जिनके बीच में डबल बॉन्ड हो या जिनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड हो, वो अनसैचुरेटेड होते हैं। तो जब भी ये जलाए जाएंगे, ठीक है ना, तो जब भी ये जलाए जाएंगे तो इनके कंबशन जो होगा वो येलो सूटी फ्लेम के साथ होगा। येलो किसके साथ होगा, येलो सूटी फ्लेम के साथ या ब्लैक फ्लेम के साथ। तो आपने देखा भी होगा जो घरों में एलपीजी होती है, अगर उसका कंबशन, अगर उसका कंबशन करें हम तो क्या निकलती है? क्लीन फ्लेम, ठीक है, क्लीन निकलती है कि नहीं निकलती है? और अगर हम गोबर काव डंग जलाएँ, ठीक है, इस तरह की चीज़ें जलाएँ, कंडे जलाएँ, उपले जलाएँ, जैसे, जैसे भी आप बोलो उसको, ऐसा फ्लेम देते हैं, वो सूटी फ्लेम देते हैं, धुएंदार फ्लेम के साथ जलते हैं येलो, ठीक है। तो आपने देखा भी होगा कि सैचुरेटेड जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, जैसे एलपीजी है, ठीक है, ये, ये क्लीन फ्लेम के साथ जलती है। This result in the sooty deposited on the metal plate. और आपने देखा भी होगा जब हम बर्तन जब रखते हैं उनके ऊपर तो काले भी हो जाते हैं, लेकिन गैस के ऊपर नहीं होते हैं क्योंकि वो सैचुरेटेड है, ठीक है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो हमारी एलपीजी है, एलपीजी की जो गैस है उसमें इस तरह से चूल्हे होते हैं दो, ठीक है ना, इस तरह से चूल्हे होते हैं, ठीक है, यहाँ से एक पाइप जाके यहाँ जुड़ा रहता है सिलेंडर में, ठीक है। अब होता क्या है कि यहाँ एक होता है इनलेट, इस तरह से एक इनलेट होता है यहाँ, और उसमें होता है एक छोटा होल। अगर ये मान लीजिए होल जो है वो चोक हो गया, चोक हो गया, तो चोक होने पर क्या होगा, चोक होने पर ये होल बंद हो जाएगा, तो यहाँ से जो ऑक्सीजन की सप्लाई होगी वो रुक जाएगी, ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी, तो ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी तो इससे इनकम्प्लीट होगा, जिससे इनकम्प्लीट कंबशन से क्या होगा, तो जो हमारी एलपीजी गैस है वो भी धुएंदार फ्लेम के साथ जलेगी, ठीक है ना। तो कभी-कभी, अ, इनलेट के बंद, इस होल के बंद हो जाने पर भी हमारे बर्तन गैस पर काले होने लगते हैं। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि घरों के बर्तन जो है वो एलपीजी गैस के साथ पास रखने पर भी वो काले क्यों हो जाते हैं, तो इसका कारण है इनलेट का बंद हो जाना, जिससे इनकम्प्लीट कंबशन होता है और इनकम्प्लीट कंबशन की वजह से ही वो धुएंदार फ्लेम के साथ चलती है और हमारे जो बर्तन हैं, ठीक है ना, वो कैसे हो जाते हैं, काले हो जाते हैं उनके बॉटम। चलिए आगे बात करते हैं। Mixture is burn to give a clean flame. If you observe the bottom of the cooking vessel getting blackened, it means the air hole are blocked, जैसा कि मैंने बताया था आपको। फ्यूल और fuel such as coal and petroleum have some amount of nitrogen and sulphur on them. This combustion results in the formation of oxide of sulphur and nitrogen. They are major pollutant in the environment. अपने, अ, जब आप पेट्रोलियम या कोल इस तरह की चीज़ें आप जलाएँगे, ठीक है ना, ये कोल या पेट्रोलियम की चीज़ें जलाएँगे तो इनमें कुछ अमाउंट में नाइट्रोजन और सल्फर होती है, तो जब जलती हैं तो इनके ऑक्साइड्स बन जाते हैं सल्फर के और नाइट्रोजन के, तो ये मेजर पॉल्यूटेंट्स हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है ना। तो इनको जलाने के लिए गवर्नमेंट अभी तो नई नई वो लाती रहती है, जैसे हाइड्रोजन, आजकल हाइड्रोजन का के से चीज़ें चल रही हैं, जैसे सीएनजी काफ़ी पॉपुलर है, ठीक, ठीक है। तो इसलिए कोल और पेट्रोलियम को जलाने से हम मना क्यों करती है गवर्नमेंट, क्योंकि ये मेजर पॉल्यूटेंट्स हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है ना। इसमें यही सब बताया गया है।
इसके बाद कंबशन के बाद जो हमारा दूसरा रिएक्शन है वो हमारा ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ऑक्सीडेशन क्या होता है? Carbon का ऑक्सीडाइज हो जाना। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं फर्स्ट चैप्टर में। अब देखिए यहाँ से कैसे, अ, ऑक्सी, अ, जो Carbon जो है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है। यहाँ देखिए ये हमारे पास है एथेनॉल, ठीक है, ये हमारे पास है एथेनॉल, एल्कलाइन के एम एन ओ फोर और एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट की हेल्प से आपने देखा है कि यहाँ क्या बन रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, क्या मिल रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड। देखिए यहाँ ऑक्सीजन जो है हमारी वो एक है और यहाँ ऑक्सीजन कितनी है हमारे पास, दो ऑक्सीजन है। इसका मतलब ये है एथेनॉल का ऑक्सीडाइजेशन हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड में, ये हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड। तो एथेनॉल जो है वो पोटेशियम डाइक्रोमेट और एल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट की हेल्प से ऑक्सीडाइज हो गई, ठीक है। और ये दोनों हमारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, देखिए एल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट और acidified potassium dichromate are oxidize alcohol to acid, वही कार्बोक्सिलिक एसिड की बात कर रहा है। Adding oxygen to the starting material, hence they are known as oxidising agent. तो यह ध्यान रखना है, ये दोनों क्या हैं हमारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट एडिशन रिएक्शन। तो इसमें क्या होता है, जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ठीक है, वो ऐड कर लेते हैं हाइड्रोजन का in the presence of catalyst such as palladium and nickel, और बन जाते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। देखिए यहाँ पे जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, देखिए डबल बॉन्ड है कि नहीं यहाँ, अगर इनको मान लो निकिल या पैलेडियम की मदद से कुछ हाइड्रोजन का एडिशन कर दें यहाँ, तो देखिए यहाँ एक एक हाइड्रोजन और मिल गया इनको, ठीक है। तो हाइड्रोजन का एडिशन हो गया और जो अनसैचुरेटेड कंपाउंड था वो किसमें बदल गया, सैचुरेटेड कंपाउंड में, ठीक है ना। तो एडिशन रिएक्शन में यही होता है, अनसैचुरेटेड कंपाउंड सैचुरेटेड कंपाउंड में बदल जाता है। और यहाँ देखा भी होगा आपने, this reaction is commonly used in hydrogenation, इसको हाइड्रोजनेशन भी बोलते हैं। और इससे वेजिटेबल ऑयल से वेजिटेबल घी तैयार किया जाता है, वेजिटेबल ऑयल से वेजिटेबल घी तैयार किया जाता है। You must have been seen advertisement starting that some vegetable oils are healthy, ठीक है। आपको एडवर्टीजमेंट में देखा भी होगा कि बोला जाता है कि ये ऑयल खाने के लिए अच्छा है, ये ऑयल खाने के लिए ख़राब है। तो जितने भी एनिमल्स फैट होते हैं वो सैचुरेटेड फैट होते हैं। कैसे होते हैं? सैचुरेटेड फैट होते हैं। तो हमें सैचुरेटेड फैट नहीं खाना, हमें कैसे खाना है? अनसैचुरेटेड फैट, जो हमें कहाँ से मिल रहा है? प्लांट से मिलते हैं, ठीक है। Which are said to be harmful for health, जो सैचुरेटेड होते हैं वो हार्मफुल होते हैं, जो भी एनिमल से मिलते हैं। Oil containing unsaturated fatty acid should be chosen for cooking. जो ऑयल हमें प्लांट से मिलते हैं वो अनसैचुरेटेड होते हैं और उनमें फैटी एसिड होता है, उनको हमें खाना चाहिए, ठीक है ना। तो प्लांट एसिड हमें, जैसे सरसों का तेल है, आपने देखा होगा, उसको खाने के लिए क्यों बोलते हैं, प्लांट ऑयल है हमारा, वेजिटेबल ऑयल है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है ना। Saturated hydrocarbons are fairly unreactive. जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं जनरली अनरिएक्टिव होते हैं, लेकिन कुछ रिएजेंट्स की हेल्प से, जैसे सनलाइट है, इसकी हेल्प से ये अपनी हाइड्रोजन को क्या करते हैं, लूज कर देते हैं, ठीक है, और रिएक्ट कर जाते हैं सन की हेल्प से। तो C H three C L, यहाँ देखिए एक हाइड्रोजन निकल गया, से ये बन गया एच सी एल, ठीक है। यहाँ देखिए reaction C H four C L two add हो गया, सी एच थ्री, या हाइड्रोजन निकल गई और क्या बन गया, एच सी एल, ठीक है। तो saturated hydrocarbons are fairly unreactive and are inert in the presence of most reagents. However, in the presence of sunlight, chlorine added to the hydrocarbon very fast. Chlorine can be replaced by hydrogen atom. It is called substitution reaction. इसको बोलते हैं हम सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो आज के लिए इतना ही। मैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब।